में अगला वीडियो है हमारा डिडक्शंस फ्रॉम Salary. इसमें पहले जो भी राशि हमारी इनकम फ्रॉम Salary में करयोग्य होती है, जब उन सर्वराशियों को हम जोड़ देते हैं तो उसका टोटल हमारा कहलाता है ग्रॉस Salary. नेट Salary निकालने के लिए उसमें से कुछ डिडक्शंस जो नियमानुसार हमें स्वीकृत होते हैं उन्हें घटा दिए जाएँगे। उनको घटाने पे जो राशि ज्ञात होगी वो हमारी कहलाती है नेट Salary. तो नेट Salary निकालने के लिए डिडक्शन कौन-कौन से होंगे इसको हम अपने वीडियो में देखेंगे। यानी जो भी राशि आपको इनकम के रूप में मिलती है वो मौद्रिक वेतन हो सकता है, जो भी मॉनेटरी Salary है, बेसिक Salary है, बोनस है, आपकी बेसिक Salary हो सकती है, बोनस हो सकता है जो आपको मिला हो, कमीशन हो सकता है, सारे टैक्सेबल अलाउंसेज हो सकते हैं, फिर आपके profits in lieu of Salary जो भी रिटायरमेंट बेनिफिट्स हैं वो हो सकते हैं आपके, प्लस आपकी वैल्यू ऑफ परक्यूजिट्स हो सकती हैं जिसको अपन बोलते हैं फैसिलिटी। इसका जो टोटल है ये हमारा कहलाता है ग्रॉस Salary. यानी जिस भी फॉर्म में आपको Salary मिल रही है, चाहे वो आपकी कैश के फॉर्म में है, चाहे आपकी वो सुविधाओं के फॉर्म में है, चाहे रिटायरमेंट बेनिफिट्स हैं, जो भी टैक्सेबल हैं उन सबको हम यदि जोड़ देते हैं तो वो कहलाती है हमारी ग्रॉस Salary. इस ग्रॉस Salary में से हमें कुछ डिडक्शंस अलाउड होते हैं, उन डिडक्शंस को यदि हम घटा दें तो जो चीज़ निकलेगी वो कहलाती है हमारी नेट टैक्सेबल Salary. तो नेट टैक्सेबल Salary निकालने के लिए डिडक्शन कौन-कौन से अलाउड होंगे इसको हम इस वीडियो में देखेंगे। इसमें पहली जो कटौती है उसका नाम है हमारा प्रमाणिक कटौती। जो पहली कटौती है उसका नाम है यहाँ पे हमारा स्टैंडर्ड डिडक्शन, प्रमाणिक कटौती। जब भी आप ग्रॉस Salary निकाल रहे हैं उसमें कोई भी वेतनभोगी कर्मचारी है तो उसमें एक सेक्शन अपना जोड़ा गया है प्रमाणिक कटौती का, जिसमें सकल वेतन की राशि या पचास हज़ार जो भी कम हो, यानी जो भी ग्रॉस Salary है या फिर पचास हज़ार जो भी कम हो वो राशि हम घटाएँगे स्टैंडर्ड डिडक्शन के नाम से। सेकंड कटौती का नाम है हमारा मनोरंजन भत्ते की कटौती, डिडक्शंस फॉर एंटरटेनमेंट अलाउंस। जब हमने पार्टली टैक्सेबल अलाउंसेस के बारे में पढ़ा था, अंशतः करयोग्य भत्तों के बारे में, तो वहाँ पे ये भत्ता हमने बताया था कि जो मनोरंजन भत्ता है वो हमारा अंशतः करयोग्य है, लेकिन इससे पहले हम ग्रॉस Salary निकालते समय पूर्णतः करयोग्य मानकर जोड़ के दिखाएँगे और बाद में कटौतियों के रूप में घटा के दिखाएँगे। ऐसा मैंने आपको बताया था जब हम अलाउंसेस के बारे में पढ़ रहे थे। तो जब भी प्रश्न में मनोरंजन भत्ता आता है तो पहले अपन पूरा जोड़ देंगे उसको ग्रॉस Salary में, फिर नेट Salary निकालते समय कटौतियों के रूप में हमें कटौती मिलती है एक मनोरंजन भत्ते की। लेकिन ये कटौती मिलती है सिर्फ सरकारी कर्मचारियों को। ये कटौती केवल सरकारी कर्मचारियों को स्वीकृत होगी, निजी कर्मचारियों को ये कटौती स्वीकृत नहीं होती है।
यदि सरकारी कर्मचारियों को, चाहे वो केंद्र सरकार के हों या राज्य सरकार के, मनोरंजन भत्ता मिलता है तो हम इन तीन राशियों की गणना करेंगे। जो सबसे कम होगी वो कटौती के रूप में स्वीकृत होगी। पहली राशि भत्ते की वास्तविक प्राप्त राशि, दूसरा बेसिक Salary केवल मूल वेतन का ट्वेंटी परसेंट या वन फिफ्थ और पाँच हज़ार रुपये। कितना भत्ता प्राप्त हुआ है? बेसिक Salary का वन फिफ्थ या ट्वेंटी परसेंट और पाँच हज़ार, जो सबसे कम होगा वो हम कटौती के रूप में घटाएंगे यदि कर्मचारी सरकारी कर्मचारी है तो। यहाँ पर हमने वाकई में मनोरंजन पे कितना पैसा खर्च किया है इससे हमें कोई मतलब नहीं है, सिर्फ हमें इन तीन राशियों की गणना करनी है। जो सबसे कम होगा वो हमारा कटौती के रूप में स्वीकृत होगा। और जो तीसरी कटौती है वो है हमारी रोजगार पर लगाए गए कर के संबंध में कटौती, deductions for tax on employment, यानी एम्प्लॉयमेंट पर कोई टैक्स लगाया गया है, उसकी राशि आपकी चुकाई है तो वो भी कटौती के रूप में स्वीकृत होगी। पर यहाँ पे नियम ये है कि ये जो रोजगार पे लगाया हुआ कर है इसका भुगतान कर्मचारी ने गत वर्ष में कर दिया हो, मतलब एक तो कर्मचारी ने किया हो और गत वर्ष में इसका भुगतान जो कर दिया है तो भुगतान की संपूर्ण राशि कटौती के रूप में स्वीकृत होगी। जितना भी कर चुकाया है वो कटौती के रूप में स्वीकृत होगा, चाहे वो गत वर्ष के पहले का हो या किसी वर्ष का हो। जितना राशि आपने चुका दी है वो स्वीकृत है, जो बकाया कर है वो कटौती के रूप में स्वीकृत नहीं होगा। राशि किसी वर्ष संबंधित हो, मैं फिर रिपीट कर रही हूँ, रोजगार कर की राशि किसी भी वर्ष से संबंधित हो, जितनी राशि आपकी चुका दी गई है चाहे किसी भी वर्ष की हो, जितनी चुका दी गई है वो कटौती के रूप में स्वीकृत है। जो बकाया राशि है वो चाहे इसी वर्ष की हो तो भी कटौती के रूप में स्वीकृत नहीं होगी। यदि कर्मचारी ने नियोजन कर की राशि का भुगतान नियोक्ता ने किया है, यदि एम्प्लॉयमेंट टैक्स की राशि नियोक्ता ने चुकाई है तो फिर ये संपूर्ण राशि कर्मचारी के लिए करयोग्य होगी, ये सोचकर कि ये राशि चुकानी थी कर्मचारी को लेकिन चुका दी है नियोक्ता ने। इसके कर्मचारी का दायित्व मानते हुए जिसका भुगतान नियोक्ता ने किया, हम क्या करेंगे, पहले उसको पूर्णतः करयोग्य करेंगे ग्रॉस Salary के अंदर, उसके पश्चात इसकी हम कटौती स्वीकृत करेंगे नियोजन कर की। यानी यदि नियोक्ता ने चुकाई है तो पहले हम जोड़ के दिखाएंगे Salary का पार्ट मान के ग्रॉस Salary में, फिर हम घटा के दिखाएंगे कटौती के रूप में नेट Salary निकालने के लिए। यदि नियोक्ता का रोजगार कर बकाया है और रोजगार कर की कटौती देय हो, होती है, यदि नियोक्ता को रोजगार कर चुकाना है तो रोजगार कर की कटौती देय होने पर भी मिल जाएगी। मतलब रोजगार यदि नियोक्ता को चुकाना है तो फिर आपका ड्यू बेसिस पर भी कटौती कर्मचारी को मिल जाएगी। पहले हम इनकम में जोड़ के दिखा देंगे, उसको फिर हम बाद में वापस कटौती के रूप में घटा के दिखा देंगे।
और ये जो कटौती की राशि है वो मैक्सिमम हमें ढाई हज़ार रुपये तक ही मिल सकती है, ढाई हज़ार रुपये से अधिक की कटौती हमें स्वीकृत नहीं होगी। न्यू टैक्स रिज्यूम में कहा गया है कि यदि करदाता नई टैक्स रिजीम को ऑप्ट करता है, अभी हमारे कर्मचारियों के पास, वेतनभोगी कर्मचारियों के पास, सभी कर्मचारियों के पास दो तरह की कर की दरों का ऑप्शन है। हम चाहें तो पुरानी कर की दरों को मान सकते हैं या हम नई कर की दरों को मान सकते हैं। यदि नई कर की दरों को हम मान रहे हैं तो फिर करदाता को इन तीनों में से कोई भी किसी भी प्रकार की कटौती स्वीकृत नहीं होगी। तीनों में से भी कोई भी राशि आपको अलाउड नहीं करनी, ना तो वैधानिक कटौती जो पचास हज़ार रुपये की है, ना मनोरंजन भत्ते की कटौती जो सरकारी कर्मचारियों को मिलती है मैक्सिमम पाँच हज़ार रुपये, ना ही रोजगार कर की कटौती जो मैक्सिमम ढाई हज़ार रुपये है। ये तीनों ही कटौतियाँ स्वीकृत नहीं होंगी यदि उसने नई कर की दरों के विकल्प का चयन किया है। पुरानी विकल्प कर की दरों का चयन किया है तो ही ये तीनों कटौतियाँ हमको घटाकर दिखानी है। ये वीडियो और आगे के जो वीडियो थ्योरी बेस्ड जो मैं बना के दूंगी, उनका पर्पज़ ये है कि आप इन वीडियो को देखो, इसके नोट्स आप देखो और पढ़ के आप उनको याद रखो, क्योंकि कुछ वीडियो पूरा होने के बाद जब अपने क्वेश्चंस आएंगे उसमें सारे पॉइंट्स कंबाइंड होके आएंगे, जिसमें कुछ अलाउंसेस भी होंगे, कुछ सुविधाएं होंगी, डिडक्शंस भी होंगे, प्रॉफिट्स इन ल्यू Salary भी होगा। जब हम क्वेश्चन पूरा कंबाइंड एक साथ करेंगे तो उस समय हमें सारे रूल्स याद होने और क्लियर होने ज़रूरी हैं। तो हर वीडियो के साथ जो मैं थ्योरी बेस ही बना रही हूँ, एग्जाम्पल नहीं है इसके अंदर समझाने के लिए, आप उसके नोट्स पढ़ के समझ के और याद करने हैं ताकि बड़ा क्वेश्चन करते समय हम आसानी इस क्वेश्चन को पूरा कर सकें। तो ये नोट्स जो मैं आपको बता रही हूँ, इन नोट्स को आप पढ़िए, याद कीजिए, समझिए और कोई दिक्कत आती है तो फिर मुझसे पूछिए। आज के लिए इतना ही।